Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So आज हम PHYSICAL SCIENCE का MACRO LESSON PLAN 19 discuss करेंगे। सो, जब भी कोई लेसन प्लान बनाते हैं तो उसमें कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं, जैसे कि सब्जेक्ट हमारा PHYSICAL SCIENCE है, TOPIC आज हमने FORCE लिया है और ये CLASS - 7th का TOPIC है। डेट और पीरियड आप वही फिल करेंगे जिस भी डेट में आप बच्चों को ये लेसन प्लान पढ़ा रहे हों। Then आते हैं हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स। सो जो हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो सब्जेक्ट ओरिएंटेड होते हैं, यानी कि अगर हम बच्चों को PHYSICAL SCIENCE पढ़ा रहे हैं तो उसे पढ़ाने के हमारे क्या उद्देश्य, क्या ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए। सो, अगर हम बच्चों को PHYSICAL SCIENCE पढ़ा रहे हैं तो उनमें एटीट्यूड, वैल्यूज़, एथिक्स डेवलप होगा, वो न्यू एक्टिविटीज़ कर पाएंगे PHYSICAL SCIENCE को सीख कर, उनमें प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी भी डेवलप हो पाएगी और वो उसे अपनी डेली लाइफ से रिलेट करके उसमें इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, कुछ नए आइडियाज़ ला सकते हैं। सो ये सभी हमारे ऑब्जेक्टिव्स जनरल ऑब्जेक्टिव्स में आएंगे। Then आते हैं हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स। सो जो हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो TOPIC ओरिएंटेड होते हैं, यानी कि अगर हम बच्चों को TOPIC FORCE पढ़ा रहे हैं तो उसे पढ़ाने के हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए। सो, बच्चे FORCE को अच्छे से डिफाइन कर पाएंगे, वो उसकी डिफरेंट टाइप्स को अच्छे से समझकर उन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं, वो अपनी डेली लाइफ में इस TOPIC को समझकर उसे रिलेट कर कर यूज़ कर सकते हैं। सो ये सभी ऑब्जेक्टिव्स हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में आएंगे। Then आता है हमारा material aid. So chalk, duster, pointer, chart, roller board etcetera, इन सब की हेल्प से प्यूपल टीचर बच्चों को अपना लेसन प्लान पढ़ाते हैं। Then आती है previous knowledge. So students have previous knowledge about push and pull. So अगर हम बच्चों को FORCE पढ़ा रहे हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि बच्चों को प्रीवियस नॉलेज होगा पुश और पुल के बारे में। Then आते हैं हमारे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन। सो जो हमारे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस होते हैं उनका जो मेन एम होता है पूछने का वो होता है कि बच्चों में इंटरेस्ट डेवलप करना टूवर्ड्स TOPIC, और जो उनकी प्रीवियस नॉलेज है उससे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन पूछ के हमें वो भी अच्छे से पता चल जाती है कि उन्हें पहले से क्या पता है, तो हमें आगे उन्हें कैसे पढ़ाना है तो वो हमें समझ में आ जाता है। सो इन्हें बनाने का एक जिगजैग पैटर्न होता है, यानी कि जो क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है वो ही उससे ही रिलेट करके हमें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना होता है, फिर जो उसका आंसर आएगा उससे रिलेट करके नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना है। तो इस तरह से हम उन्हें लास्ट तक अपने TOPIC तक ले आते हैं। सो बच्चों में भी क्यूरियोसिटी बनी रहती है कि आज हमें क्या पढ़ना है। सो इसमें दो कॉलम बनते हैं, प्यूपल टीचर एक्टिविटी और students activity. So question first is name some things you see in the classroom. तो जब आप क्लासरूम में होते हैं तो क्या चीज़ें देखते हैं अपने आसपास। सो बच्चे आराम से आंसर कर देंगे chair, table, black board, door etcetera. Then second is how do you open the door. तो आप दरवाज़ा कैसे खोलते हैं। So we pull the door, तो हम दरवाजे को खींच कर खोलते हैं। Then third is what you apply to pull the door. तो आप क्या अप्लाई करते हैं जब आप दरवाजे को पुल करते हैं। So we apply FORCE. Then Last is what is force. So ये प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाएगा, मे बी बच्चे इसे बहुत अच्छे से ना डिफाइन कर पाएँ। सो जब भी प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाए, so statement of the aim जो प्यूपल टीचर है वो बोल देंगे। So students today we will study about force. Then हमें कुछ टीचिंग पॉइंट सेलेक्ट करने होते हैं प्यूपल टीचर को। So first teaching point is force, then expected behaviour objectives. So students will be able to connect previous knowledge to the new knowledge. Then pupil teacher activity, next column, उसमें डेवलपिंग क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सो, जो डेवलपिंग क्वेश्चन होते हैं वो डेवलपिंग स्टेज पे पूछे जाते हैं लेसन प्लान की। इसमें क्या होता है, बच्चों को लॉजिकल वे में आंसर करना होता है और जो प्यूपल टीचर हैं उन्हें ही बिल्कुल टॉपिक से कनेक्ट करके पूछने होते हैं। Then उसकी नेक्स्ट कॉलम आएगा स्टूडेंट्स एक्टिविटी, जिसमें स्टूडेंट्स के आंसर लिखे जाएंगे। Then teaching method या टेक्निक जो भी यूज़ हो रहा है वो यहाँ पे लिखा जाएगा और लास्ट में आता है evaluation question column. So question first is how do you open the pen. So आप पेन को कैसे खोलते हैं? So we pull the lid of the pen. So उसकी लिड को हम ओपन करते हैं, पुल करते हैं। Then second is what is an pull on an object is called. So जब हम कुछ चीज़ कोई पुल करते हैं किसी ऑब्जेक्ट पे तो उसे हम क्या कहते हैं? सो ये प्रॉबेबल आंसर आ गया। सो प्यूपल टीचर अपने आंसर में, यानी प्यूपल टीचर स्टेटमेंट में अपने टीचिंग पॉइंट में एक्सप्लेन करेंगे इसको जब भी प्रॉब्लमेटिक आ जाए। Then teaching method या टेक्निक क्या है, ये कौन सी टेक्निक है? सो ये क्वेश्चन आंसर मेथड है, क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों से क्वेश्चंस पूछे हैं और बच्चों ने आंसर दिए हैं। सो ये क्वेश्चन आंसर मेथड में आया। So pupil teacher statement. So force is an external agent capable of changing the state of rest और motion of a particular body. So ये FORCE एक एक्सटर्नल एजेंट होता है जो कैपेबल होता है किसी भी बॉडी का मोशन या फिर वो रेस्ट में हो उसका स्टेट चेंज करने में। सो पुश और pull of an object is considered a force. तो जब भी कहीं पे पुश और पुल किसी ऑब्जेक्ट पे लग रहा होता है तो हम उसे कंसिडर्ड करते हैं force. So the S I unit of force is newton. So जिसका सिंबल है एन। सो मैंने यहाँ पे बस इतना ही लिखा है, आप चाहें तो इसमें और वैल्यू एडिशन कर सकते हैं। Then आता है next column students activity. So students will listen and understand carefully. Then teaching method या टीचिंग टेक्निक है जो हमारा, वो एक्सप्लेनेशन मेथड है, क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों को एक्सप्लेन किया है अपना टीचिंग पॉइंट। Then आता है हमारा demonstration technique. So demonstration technique में क्या होता है, जब भी प्यूपल टीचर बच्चों को कुछ विजुअलाइज करवा के दिखाता है, कोई भी चार्ट पेपर के थ्रू या कोई मॉडल के थ्रू या रियल ऑब्जेक्ट के थ्रू बच्चों को कुछ विजुअलाइज कराता है, तो बच्चों को वो अच्छे से याद रहता है और वो उसे अच्छे से समझ पाते हैं। तो इससे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस भी अच्छा होता है। सो इसमें यहाँ पे दिखाया गया है FORCE को, पुश और pull of an object is considered a force. So सबसे फर्स्ट फिगर में क्या किया गया है, पुश एक लड़की ने जो टेबल है उसको पुश किया है। So a force to move something away. Push किस लिए होता है, अगर हम कोई चीज़ को जब FORCE लगाते हैं तो उसे दूर जाने के लिए, मतलब उसे दूर हटाते हैं। Then pull a force to move something towards you. तो पुल करने का मतलब होता है खींचना, तो अपनी तरफ जब हम कोई चीज़ खींचते हैं तो ये हमने एक डायग्राम के थ्रू शो किया है। तो अगर हम बच्चों को ऐसे दिखाते हैं तो उन्हें ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है।
Then आता है हमारा इवेल्युएशन क्वेश्चन। सो लास्ट में so what is the SI unit of force. So ये हमें बिल्कुल लास्ट में पूछना होता है इवेल्युएशन क्वेश्चन, जिससे हम बच्चों को इवेल्युएट कर पाएँ कि उन्हें कितना समझ में आया है। सो uh, ये हमने यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया, बच्चे इसको अब आराम से बता पाएंगे। Now our next teaching point is types of forces. So expected behavior objectives. Students will be able to connect previous knowledge to the new knowledge. Then pupil teacher activity. So इसमें developing question again. Again वही हमारे सारे कॉलम्स बनेंगे जो हमारे फर्स्ट टीचिंग पॉइंट में बने थे। So question first is can you lift a bucket without holding it. So क्या आप किसी बाल्टी को उठा सकते हैं उसे पकड़े बिना? So answer is no. So which type of force is required to hold the bucket. तो किस तरह की FORCE रिक्वायर्ड होती है अगर हमें कोई बकेट उठानी है। सो ये हमारा प्रोबेबल आंसर आ जाएगा, बच्चे में भी ना बता पाए। सो प्यूपल टीचर अभी से अपनी एक्सप्लेन करेंगे। Then आता है टीचिंग मेथड या फिर टेक्निक। सो ये क्वेश्चन आंसर मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों से क्वेश्चन पूछे हैं और बच्चों ने आंसर किए हैं। सो ये क्वेश्चन आंसर मेथड आएगा। So then pupil teacher statement. So there are mainly two type of forces, contact forces and non contact forces. So contact forces, forces that act on a body either directly or through a medium are called a contact force. For example muscular force, frictional force etcetera. So contact force कैसी होती है आपको नाम से ही पता चल रहा है, जो कॉन्टैक्ट में आने से लगती हैं। सो चाहे डायरेक्टली आए चाहे किसी मीडियम के थ्रू आए, लेकिन आ, मतलब किसी बॉडी में, सो वो कॉन्टैक्ट फोर्सेज होती हैं। सो जैसे कि muscular force, frictional force. So जो हमारा बकेट पे ऊपर जो क्वेश्चन पूछा था हमने उस पर मस्कुलर FORCE लगनी थी। Then second is non contact forces. So forces that act through spaces without making direct contact with the body are called non-contact forces. For example, gravitational force, magnetic force, etc. So जो फोर्सेस हमारे डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आती लेकिन अप्लाई होती हैं, लेकिन डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होती हैं, सो उन्हें हम नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस बोलते हैं। For example gravitational force, magnetic force. Then आता है students activity. So students will listen and understand carefully and note down the black board work in their notebook. Then हमारा जो ये टीचिंग मेथड या टेक्निक है, ये एक्सप्लेनेशन मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने अभी बच्चों को अपना टीचिंग पॉइंट एक्सप्लेन किया है। Then last में आता है हमारा evaluation question. So what is contact forces. Then आता है हमारा थर्ड टीचिंग पॉइंट जो कि effects of force. So expected behaviour objectives, students will be able to connect previous knowledge to the new knowledge. Then again same वही कॉलम जो हमने पहले प्रीवियस टू टीचिंग पॉइंट में बनाए थे। So question first is what is the SI unit of force. So newton होती है। Then second is what are the effect of forces. So ये प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाएगा, मे बी बच्चे ना बता पाएँ कि क्या इफेक्ट होते हैं। सो प्यूपल टीचर अब अपनी स्टेटमेंट में एक्सप्लेन करेंगे। Then आता है टीचिंग मेथड या टेक्निक। सो ये एक्सप्लेनेशन मेथड है, सॉरी क्वेश्चन आंसर मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों को क्वेश्चंस पूछे हैं। Then आएगा pupil teacher statement. So the force has different effects and some some of them are.
Force can make, first is force can make a body that is at rest to move. So effects क्या होते हैं FORCE के? अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है, मतलब कोई बॉडी एक, अ, स्टेशनरी है, मतलब रुकी हुई है, तो उसे FORCE क्या करता है, मूव होता है, मूव कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने कोई कॉपी रखी हुई है टेबल पे, तो अगर हम उस पर FORCE अप्लाई करें तो वो आगे की तरफ हम उसको धक्का, धक्का मार सकते हैं। Then second is it can stop a moving body और स्लो इट डाउन। सो अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो हम उसको रोक सकते हैं। जैसे कि अगर कोई बॉल फेंकी है तो वो मूव कर रही है, लेकिन हम उसे बीच में आके रोक सकते हैं। Then third is it can accelerate the speed of a moving body. तो ये कोई स्पीड, uh, मूविंग बॉडी की स्पीड को भी एसेलरेट कर सकता है। Then fourth is it can also change the direction of a moving body along with its shape and size. So ये मैंने इतने ही पॉइंट्स लिखे हैं यहाँ पे, आप चाहें तो इसमें और ऐड कर सकते हैं। देन आता है हमारे स्टूडेंट्स एक्टिविटी का column. So students will listen and understand carefully. Then आता है हमारा टीचिंग मेथड या टेक्निक का कॉलम। सो एक्सप्लेनेशन मेथड है, क्योंकि ये प्यूपल टीचर ने यहाँ पे अपना टीचिंग पॉइंट एक्सप्लेन किया है। देन लास्ट में आता है evaluation question. So what are the effect of FORCE। Then आता है रिकैप्चुलेशन। सो रिकैप्चुलेशन एक तरह का रिवीजन होता है, किसी भी फिलअप ट्रू फॉल्स या कोई शॉर्ट आंसर्स के फॉर्म में हम बच्चों से पूछते हैं जो भी हमने पढ़ाया है, बाहर से नहीं पूछना होता है ये। So question first is the SI unit of force is dash. Then second, push और pull of an object is considered as force. तो इसमें बताना है ये ट्रू है या फॉल्स है। Then third is how many type of forces are there. So ये सभी क्वेश्चन हमने, अ, रिविजन कराने के लिए पूछे हैं। देन आता है black board work. So pupil teacher को उसका एक मिनिएचर यहाँ अपने लेसन प्लान में लगाना होता है। जो भी pupil teacher black board activity करता है क्लासरूम में जाकर, कोई भी डेफिनेशन लिखता है या फ्लो चार्ट बनाता है, तो वो यहाँ पे एक मिनिएचर लगाना होता है। देन आता है होमवर्क। सो होमवर्क देना बहुत ज़रूरी होता है प्यूपल टीचर को, जिससे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इफेक्टिवली चलता रहे। और नेक्स्ट डे आके इसे चेक भी करना होता है। So question first is what is the difference between in contact and force and non contact force. Then second is what are the effect of force. So यहाँ पे हमारा लेसन प्लान खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो then please like, share and subscribe the channel. Thank you.